4, 3, 2, 1 भारत ने हिंदू और मुसल्मानों के बटवारे के समय से बहुत सारे दंगों को देखा है जब 10 लाख हिंदूओं और मुसल्मानों द्वारा एक दूसरे के बेरहमी से टुकड़े कर दिये गए थे राजनेताओं ने पहले भी विभाजनकारी राजनीती का फाइदा उठाया है स्वयम विभाजन ने इस घिनावनी राजनीती को शिखर पर पहुँचाया है दुर्भाग्य से आज की राजनेता उस खून खराबे से कोई भी सबग नहीं ले रहे है जिन लोगों को अहिंसा के सिधानत को सीखना चाहिए था वो लोग अब लोकतंत्र के सार अभिव्यक्ती की स्वतंत्रता पर हमला कर रहे हैं भारतिय शुबचिंतक यह सब देखकर विस्मित हैं आज पदमावत के रिलीज होने की बात करना परेशानियों को दावत देना जैसा है राजस्थान में एक पुराने किले में किसी को मार कर लटका दिया गया था दीपिका पादुकोण और संजय लीला भनसाली को पुलिस की सुरक्षा लेनी पड़ी सुप्रीम कोट ने फैसला सुनाया कि फिल्म पूरे भारत में दिखाई जाएगी और कोई भी राज्य सुरक्षा की चिंताओं को लेकर इसे प्रतिबंधित नहीं कर सकता दूसरी ओर करणी सेना सिनिमा घरों में आग जनी कर रही है राजस्थान और गुजरात दोनों राज्यों का फिल्म रिलीज के लिए विरोध हुआ है बहुत कम कलाकारों, लेखकों, बुध्धिजीवियों, नेताओं ने भारतिय कट्टरपंथियों, हिंदू और मुसलिम दोनों का विरोध किया है वे या तो दक्षिड पंथी हैं या वाम पंथी, जो लोग मुसलिम कट्टरपंथियों का समर्थन करते हैं वो लोग हिंदू कट्टरपंथियों द्वारा हमला किये जाने पर सामने खड़े हो जाते हैं लेकिन मुसलिम कट्टरपंथियों द्वारा हमला किये जाने पर वो एक शब्द भी नहीं बोलते ना सिर्फ राजनेता बलकी कलाकार और बुद्धिजीवी भी बेईमान हैं दो चहरे वाले हैं और सिर्फ अच्छे समय के दोस्त हैं वे केवल उनहीं राजनीतिक दलों के प्रती वफादार हैं जो उनकी मदद करते हैं कुलकाता में टॉलीवुट की मांग है कि पदमावत फिल्म को दिखाया जाना चाहिए यह एक स्वागत करने योग्य मांग है लेकिन ये बुद्धिजीवी और कलाकार तब कहां थे जब ममता बनर जी ने मेरे मेगा शो दू सहाबास पर रोक लगा दी थी अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी गलत मुद्धे के विरुद्ध बोलता है तो उसे सभी गलत मुद्धों के खिलाफ बोलना चाहिए लेकिन अगर आपने कुछ चुने हुए विश्यों का विरोध राजनितिक लाभ पाने के लिए किया है तो यह खतरनाक है शायद वो अदूर दर्शी राजनितिग्य सिर्फ वही विरोध करते हैं जहां उन्हें अपना फाइदा दिखाई देता है मुझे मुसलिम बहुसंख्यक देश में मुसलिम रुडिवादिता का विरोध करने पर उनका सामना करना पड़ा मुझे हिंदू बहुसंख्यक देश भारत में हिंदू कटरपंथियों के खिलाफ बोलने के लिए गलत समझा जाता है जिस देश को मैं एक उदार देश मानती हूँ और अपने दिल से प्यार करती हूँ मैं इस कटरता को समाप्त करूंगी चाहे यह कटरता मेरे स्वयम के धर्म में हो चाहे उस देश में जहां की मैं निवासी हूँ